नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Sasaram-Nalanda में इंटरनेट सेवा बहाल, शराबबंदी से जेलों पर बढ़े लोड को लेकर नीतीश सरकार का फैसला। बढ़ती गर्मी के बीच मौसम विभाग ने जारी किया गाइडलाइन। Arrah से लोकसभा चुनाव लड़ने को pawan singh का दावा। धोनी के सम्मान में वानखेड़े की चार सीटें रिजर्व, बनेगा स्मारक। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Sasaram-Nalanda में इंटरनेट सेवा बहाल। रामनवमी जुलूस के दौरान Bihar के Nalanda और सासाराम में दो समुदायों के बीच हुए हिंसा की घटना को लेकर प्रशासन के द्वारा दोनों स्थानों पर इंटरनेट की सेवा को बंद कर दिया गया था, ताकि सोशल मीडिया के माध्यम से अफवाहों को फैलने से रोका जा सके। वहीं अब हिंसा के आठ दिनों के बाद Bihar के सासाराम में इंटरनेट की सेवा बहाल कर दी गई है। बता दें कि इस बात की जानकारी रोहतास जिलाधिकारी धर्मेंद्र कुमार के द्वारा दी गई है। उन्होंने ट्वीट कर सासाराम शहर की स्थिति के बारे में जानकारी दी और लोगों से अपील किया है कि जिलाधिकारी महोदय ने कहा है कि इंटरनेट सेवा चालू होने के बाद सोशल मीडिया का सतर्कता से इस्तेमाल करें, अफवाह व गलत सूचना फैलाने वालों पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। वहीं अब Nalanda में भी इंटरनेट सेवा की बहाल कर दी गई है। हालांकि यहाँ भी अफवाह व गलत सूचना फैलाने वालों पर सख्ती से निगरानी रखी जाएगी। शराबबंदी से जेलों पर बढ़े लोड को लेकर नीतीश सरकार का फैसला। Bihar में शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करों की गिरफ्तारी की जाती है। बता, बता दें कि गिरफ्तार किए गए तस्करों की संख्या इतनी बढ़ गई है कि सूबे में तेरह नए जेल बनाने का निर्णय लिया गया है। बता दें कि राज्य के जिन स्थानों पर जेलों का निर्माण करवाया जाएगा उनमें मंडल स्तरीय कारा मधेपुरा तथा बारह अनुमंडलीय कारा भवन कहलगांव, निर्मली, नरकटियागंज, राजगीर, रजौली, मढ़ौरा, सिवान, गोपालगंज, चकिया, पकड़ी दयाल, महनार और सिमरी बख्तियारपुर शामिल है। मालूम हो कि इस जेलों की क्षमता एक हजार कैदियों की होगी। इन जेलों के निर्माण को लेकर राज्य सरकार के स्तर से सहमति दी जा चुकी है। वहीं इसके निर्माण की तैयारियों को लेकर जेल निदेशालय के द्वारा कवायद शुरू कर दी गई है। इसके अलावा पांच जगहों पर मौजूद जेलों में अतिरिक्त नए भवन के निर्माण का कार्य किया जा रहा है, जो भभुआ, जमुई, औरंगाबाद, अरवल और उपकारा पालीगंज में हो रहा है। बढ़ती गर्मी के बीच मौसम विभाग ने जारी किया गाइडलाइन। अप्रैल महीने की शुरुआत हो चुकी है और Bihar में अप्रैल महीने की शुरुआत से ही गर्मी ने अपने तेवर दिखाने शुरू कर दिए हैं। बता दें कि लगातार चल रहे तेज पछुआ हवा के कारण तापमान में वृद्धि हो गई है और लू जैसा माहौल बन गया है। ऐसे झुलसती गर्मी को देखते हुए मौसम विभाग के द्वारा एक गाइडलाइन जारी किया गया है। मालूम हो कि जारी किए गए गाइडलाइन के अंदर लोगों को कहा गया है कि वे घर से निकलने से पहले अपने शरीर को अच्छी तरह से ढककर निकले। वहीं पानी पीने में किसी प्रकार की कोताही न अपनाएं और समय समय पर पानी पीते रहे। इसके अलावा इस मौसम को देखते हुए लोगों को अधिक तेल व मसाले वाली चीजें खाने से भी मना किया गया है। साथ ही साग और मौसमी फलों का सेवन करना चाहिए और सर्दी, खांसी, बुखार होने की स्थिति में बिना डॉक्टर की सलाह के दवा का सेवन न करें।
Nalanda हिंसा में शामिल आरोपियों के घर की कुर्की। रामनवमी के दौरान Bihar के Nalanda में हुए हिंसा को लेकर जिला प्रशासन के द्वारा बड़ी कार्रवाई करते हुए हिंसा के फरार नौ आरोपियों के घर पर इश्तहार चिपकाकर और साथ ही उनके घरों में कुर्की की जा रही है। बता बता दें कि कुर्की के दौरान भारी संख्या में पुलिस बल की तैनाती की गई थी ताकि किसी भी स्थिति से निपटा जा सके। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिन आरोपियों के घर कुर्की की जा रही है उनमें एक घर बजरंग दल के जिला संयोजक कुंदन कुमार का भी शामिल है। इस मामले पर Nalanda के पुलिस अधीक्षक अशोक मिश्रा के द्वारा बताया गया है कि कुर्की के दौरान सात आरोपियों ने अलग अलग थाना क्षेत्रों में सरेंडर कर दिया है, जिसमें बजरंग दल के जिला संयोजक कुंदन कुमार और कृष्ण कुमार, कुंदन कुमार लेहरी, मोहम्मद सेरू, मोहम्मद चांद, मोहम्मद रशीद, मनीष शर्मा और सोनू शर्मा के नाम शामिल है। फिलहाल मुन्ना और पप्पू फरार चल रहे हैं। Bihar में Corona से हुई पहली मौत। Bihar में बढ़ते Corona के बीच अब Corona से पहली मौत भी हो गई है। दरअसल Bihar के गया में मगध मेडिकल कॉलेज अस्पताल में भर्ती 70 वर्षीय महिला की बीते दिन शुक्रवार को मौत हो गई। बता दें कि जिस महिला की मौत हुई है वह जहानाबाद के मखदूमपुर की रहने वाली है। मिली जानकारी के अनुसार महिला को तीन दिन पहले ही इलाज के लिए गया के जयप्रकाश नारायण अस्पताल में लाया गया था। उसे सांस फूलने की बीमारी थी, जिसके बाद जब अस्पताल में उनकी आरटीपीसीआर जांच की गई तो वह Corona पॉजिटिव पाई गई, जिसके बाद उन्हें इलाज के लिए मगध मेडिकल कॉलेज अस्पताल में भर्ती करा दिया गया था। आपकी जानकारी के लिए बता दें, Corona से मौत का यह पहला मामला दो साल बाद सामने आया है। Patna Metro Rail का किराया, रूट plan और उद्घाटन की तिथि को लेकर जाने update. Patna मेट्रो के कॉरिडोर टू में पाटलिपुत्र आईएसबीटी से पटना जंक्शन रूट पर 18 किलोमीटर लंबे अंडरग्राउंड रूट के लिए दो मेट्रो लाइनें तैयार करने के लिए पटना जंक्शन से मलाही पकड़ी के पहले तक कटर कवर मिलाकर टीबीएम कुल 36 किलोमीटर की खुदाई की जाएगी। बाकी मलाही पकड़ी से पाटलिपुत्र बस स्टैंड तक का काम एलिवेटेड होगा। डीएमआरसी के निदेशक दलजीत सिंह के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार चार साल में टनल और पांच साल में स्टेशन का काम पूरा कर लिया जाएगा। बता दें कि इन सब के बीच अब तक मेट्रो के किराए को लेकर कोई आधिकारिक update नहीं आया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दोनों टीबीएम ड्रेग थ्रू होते हुए गांधी मैदान में निकलेगी, फिर स्टेशन के दूसरे छोर पर खुदाई शुरू होगी। इस तरह से दोनों टीबीएम अपना काम पूरा कर लेगी। मालूम हो कि इस पैकेज में दो और टीबीएम शामिल हैं। आरा से लोकसभा चुनाव लड़ने को pawan singh का दावा। बीते दिन भोजपुरी एक्टर pawan singh के द्वारा 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर एक समाचार चैनल से बातचीत करते हुए दावा किया गया है कि वो आरा से लोकसभा चुनाव लड़ने जा रहे हैं। इसके लिए उन्होंने पूरी तैयारी कर ली है। बता दें कि उनके द्वारा किए गए इस दावे से आरा के सांसद व केंद्रीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह की टेंशन बढ़ती नजर आ रही है। उन्होंने कहा कि वे बीजेपी पार्टी के कार्यकर्ता हैं, सेवक है और सिपाही है। उन्होंने कहा कि उन्हें आरा से चुनाव लड़ने के लिए केवल नरेंद्र मोदी जी के आदेश का इंतजार है। हमारा देश का राजा नरेंद्र मोदी इंसान के रूप में हमारे लिए भगवान है। लोग देख रहे हैं कि उनके कारण कितना विकास हुआ है। मेरा सौभाग्य है कि मैं इस पार्टी का एक छोटा सा कार्यकर्ता हूं। वहीं देश के सभी लोगों के लिए भी यह सौभाग्य की बात है कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं।
Bihar में मिले Corona के 20 नए मरीज। एक तरफ जहां देश भर में Corona के मामले अब बढ़कर 6050 पर पहुंच गई है, तो वहीं Bihar में अब Corona के मामलों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। बता दें कि बीते 24 घंटे में राज्य में कुल 20 नए Corona मरीज मिले हैं। इसके बाद अब Bihar में कुल Corona मरीजों की एक्टिव संख्या छिहत्तर हो गई है। बता दें कि Bihar में मिले बीस नए मामले में ग्यारह मामले Bihar की राजधानी पटना से मिले हैं, जिसके बाद अब पटना में ही सिर्फ एक्टिव मामलों की संख्या तिरपन हो चुकी है। हालांकि इसमें कई मरीज ऐसे हैं जिनमें हल्के लक्षण हैं, तो वहीं कुछ में मध्यम लक्षण हैं जो घर में रहकर भी ठीक हो सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एक महीने पहले प्रदेश में Corona के मरीजों की संख्या शून्य पर पहुंच गई थी। वहीं बीते दो सप्ताह में Corona के मामलों में लगातार बढ़ोतरी देखी जा रही है। Patna airport पर यात्रियों को मिलेगी बड़ी सुविधा। अब Patna airport पर यात्रियों को बड़ी सुविधा मिलने वाली है। दरअसल Patna airport पर अब अत्याधुनिक कम्युनिकेशन, सर्वेलांस और नेविगेशन उपकरणों से लैस 25 मीटर ऊंचा एटीसी टावर बनकर तैयार हो गया है। यानी कि अब Patna airport पर दो विमानों के उड़ने और उतरने के बीच का गैप घटकर चार से पांच मिनट के बजाय महज दो मिनट हो जाएगी। बता दें कि फिलहाल एयरपोर्ट पर नए एटीसी टावर में ग्लास लगाने का काम चल रहा है, जिसे तीस अप्रैल तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। उसके बाद इसकी कमीशनिंग के लिए डीजीसीए से आग्रह किया जाएगा। वहीं अगले माह मध्य तक कमीशनिंग होने की संभावना है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एटीसी टावर में नीचे के मंजिलों पर रेस्ट रूम का भी निर्माण किया गया है, जहां कुछ घंटे ड्यूटी के बाद एटीसी के अधिकारी आराम भी कर सकते हैं। इसके साथ ही टेक्निकल ब्लॉक का भी निर्माण कार्य पूरा किया जा चुका है। Bihar में transgender का कोड निर्धारित होने पर मचा बवाल। Bihar में जाति आधारित जनगणना के दूसरे चरण की शुरुआत 15 अप्रैल से होने वाली है, लेकिन इससे पहले जाति जनगणना के लिए सरकार की ओर से जातियों को कुल 215 कोड में आवंटित कर दिया गया है, जिसमें transgender के लोगों को भी एक अलग जाति में माना गया है और उसके लिए भी कोड आवंटित की गई है, जिस पर अब Bihar में बवाल मच गया है। दरअसल Bihar स्थित एक स्वयंसेवी संगठन दोस्ताना सफर की संस्थापक सचिव रेशमा प्रसाद के द्वारा सरकार के उठाए गए इस कदम को आपराधिक कृत्य करार दिया गया है। बीते दिन शुक्रवार को उन्होंने कहा कि किसी की लैंगिक पहचान उनकी जाति कैसे हो सकती है? क्या पुरुष और महिला को जाति के रूप में जाना जा सकता है? तो फिर transgender को जाति के रूप में कैसे माना जा सकता? उन्होंने कहा कि यह कदम transgender व्यक्तियों के अधिकारों का संरक्षण से जुड़े नियमों के खिलाफ है, जो ट्रांसजेंडरों व्यक्तियों के गैर भेदभाव को रोकने की बात करता है। हालांकि इस मुद्दे पर सरकार चर्चा करने को तैयार है। 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर Samrat Chaudhary का PM Modi पर बयान। बीते दिन Bihar बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष samrat Chaudhary के द्वारा 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर कहा गया कि देश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अलावा कोई दूसरा विकल्प नहीं है, क्योंकि विपक्षी पार्टियों में कोई एक दूसरे को देखना नहीं चाहता। उन्होंने कहा कि विपक्षी पार्टियों में कई प्रधानमंत्री चेहरे हैं। देश की जनता जानती थी कि महागठबंधन सरकार उनके लिए कुछ नहीं करेगी। यही वजह है कि जनता नरेंद्र मोदी के साथ है। अभी देश में पीएम की कोई वैकेंसी नहीं है। इसके साथ ही उन्होंने विपक्षी खेमे के उन लोगों का नाम भी गिनवाया जो प्रधानमंत्री चेहरे हैं। उनमें Bihar के सीएम नीतीश कुमार, उत्तर प्रदेश के सीएम अखिलेश यादव, दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल, पश्चिम बंगाल के सीएम ममता बनर्जी, तेलंगाना के सीएम के चंद्रशेखर राव, तमिलनाडु के सीएम एम के स्टालिन के नाम शामिल हैं। सीएम ने Corona vaccine को लेकर केंद्र से की मांग। बीते दिन यानी कि शुक्रवार को Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा स्वास्थ्य विभाग के भवन के उद्घाटन और मेट्रो के सुरंग की खुदाई के उद्घाटन कार्यक्रम के बाद संवाददाताओं से बातचीत करते हुए Corona vaccine को लेकर कहा गया कि राज्य में टीका खत्म हो गया है। उन्होंने कहा कि राज्य में एक सप्ताह पहले तक टीकाकरण चल रहा था, लेकिन अब खत्म होने के बाद वैक्सीन की मांग केंद्र सरकार से की गई है। ऐसे में केंद्र सरकार को चाहिए कि वह वैक्सीन जल्द से जल्द हमें उपलब्ध करवाए, जिससे टीकाकरण बिना किसी परेशानी का लगातार चलता रहे। इसके साथ ही Bihar में Corona के मिल रहे मामलों को लेकर कहा गया कि राज्य के कुछ जिलों से Corona के मामले सामने आ रहे हैं। ऐसे में सरकार इसको लेकर अलर्ट है। लोगों को यह सलाह दी गई है कि वे अस्पताल या किसी भीड़ भाड़ इलाके में जाने से पहले मास्क जरूर पहने। suhsil modi ने की शिक्षा मंत्री को बर्खास्त करने की मांग। Bihar के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर के द्वारा दो पदों के वेतन को उठाने को लेकर Bihar सरकार के पूर्व उप मुख्यमंत्री एवं राज्यसभा सदस्य सुशील कुमार मोदी के द्वारा तंज कसते हुए कहा गया है कि ऐसा शिक्षा मंत्री नीतीश कुमार के द्वारा लालू प्रसाद यादव के दबाव में आकर बनाया गया है। उन्होंने कहा कि जिस शिक्षा मंत्री के कारण Bihar को शर्मसार होना पड़ा, इसलिए बिना देरी किए उन्हें बर्खास्त कर देना चाहिए और एक वेतन की राशि वसूल कर लेनी चाहिए। suhsil modi ने कहा कि शिक्षा मंत्री औरंगाबाद के जिस कॉलेज में शिक्षक के नाते वेतन ले रहे हैं, वहां वह पिछले पंद्रह साल से पढ़ाने भी नहीं गए। यह वही चंद्रशेखर है जिनके सूटकेस से दिल्ली हवाई अड्डे पर कारतूस बरामद किया गया था। ऐसे लोग अगर शिक्षा मंत्री बनेंगे तो बच्चों को क्या संदेश मिलेगा? क्या इससे हमारे Bihar का अपमान नहीं हो रहा? इन्होंने सार्वजनिक रूप से रामचरितमानस पर आपत्तिजनक टिप्पणी की, लेकिन उन पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। जो भगवान महावीर और भगवान बुद्ध में अंतर न समझ पाए, इससे ज्यादा दुख की बात और क्या हो सकती है। धोनी के सम्मान में वानखेड़े की चार सीटें रिजर्व, बनेगा स्मारक। इंडियन प्रीमियर लीग यानी आईपीएल के सोलहवें संस्करण में शनिवार को शाम साढ़े सात बजे से चेन्नई सुपर किंग्स और मुंबई इंडियंस के बीच टूर्नामेंट का बारहवां मुकाबला खेला जाएगा। यह मैच प्रसिद्ध वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में खेला जाएगा। मैच से पहले महाराष्ट्र क्रिकेट संघ ने टीम इंडिया के पूर्व विकेटकीपर बल्लेबाज और सफलतम कप्तान महेंद्र सिंह धोनी को सबसे बड़ा सम्मान दिया है। दरअसल 2011 वर्ल्ड कप फाइनल में धोनी द्वारा लगाया गया विनिंग सिक्स स्टैंड के जिस कुर्सी पर गिरा था उसे हमेशा के लिए रिजर्व कर दिया गया है। वानखेड़े स्टेडियम में उन चार कुर्सियों को धोनी के उस छक्के की याद में हमेशा के लिए रिजर्व कर दिया गया है। सोमवार को मुंबई क्रिकेट संघ ने अपने शीर्ष परिषद की बैठक में लॉन्ग ऑन के पीछे स्टैंड के उस स्थान पर एक स्मारक बनाने का फैसला किया है, जहां एम एस धोनी ने वर्ल्ड कप फाइनल में श्रीलंकाई तेज गेंदबाज नुवान कुलशेखरा की गेंद पर छक्का मारा था और भारत को विश्व चैंपियन बनाया था। महाराष्ट्र क्रिकेट संघ आज मुंबई बनाम चेन्नई मुकाबले से पहले भारत के दिग्गज कप्तान को सम्मानित भी करेगी।
जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी शनिवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है सदुल्लाह पलवी, मोहम्मद सकीर हुसैन, कविता कुमारी, उमेश ऋषिदेव, शंकर मुखिया, नुन्नू गोलू कुमार, कुश कुमार यादव, पुरुषोत्तम कुमार, कृष्णकांत कुमार, अनवर करीम खान, मनीष कुमार, के ए पटेल, रंजीत मिश्रा, एस के राज, कन्हैया कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, क्या आपने Corona से बचाव के लिए Corona vaccine का सारा डोज ले लिया है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।